तू दरिया दरिया मेरे यारा अखियाँ ते मोहल्ले में हर शाम तेरा आलम शब गुजरी ते जग सोया। या सनम जानम किवें करया नमी दानम शब गुजरी ते जग सोया नी मैं जगया नमी दानम।
Hello guys, welcome back to my channel. कैसे आप सब? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो सबसे पहले सबको हैप्पी न्यू ईयर। तो गाइस आप मेरी ये लुक देख सकते हैं। ये लुक मैंने New year party के लिए रखी है, रख, करी है। तो आप इसे किसी भी पार्टी में कैरी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे गुड वाइब्स का ग्लो टोनर लिया है, रोज़ ग्लो टोनर। ये काफ़ी अच्छा टोनर है। उसके बाद मैंने गुड वाइब्स का सीरम लिया है, रोज़ हिप सीरम। इसकी मैंने थ्री फोर ड्रॉप्स लेके अपने फेस पे अप्लाई किया है। तो ये काफ़ी अच्छा सीरम है, आपके जो फेस को काफ़ी स्मूथ और सॉफ्ट बनाता है। तो इसके बाद मैंने वाओ की क्रीम ली है, moisturiser cream, aloe vera cream है, मल्टी मल्टी विटामिन्स क्रीम है। तो वाओ के प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे होते हैं, आप सबको पता है। तो इसके बाद मैं सबसे पहले मैं अपना आइस मेकअप कर रही हूँ, जो कि कंसीलर लिया है मैंने फिटमी का, मैबलिन फिटमी का, शेड नंबर लाइट है, टेन शेड नंबर है। तो इसको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैंने ब्लेंड कर लिया है। आपने अब ब्लेंडिंग अच्छी करनी है, कोई क्रीज लाइन नहीं हो बननी चाहिए आपकी, अब ब्लेंडिंग अच्छे तरीके से होनी चाहिए। तो इसको मैंने सेट कर लेना है, अपने कंसीलर को सेट कर लिया है मेबलिन फिट मी के कॉम्पैक्ट पाउडर से। तो इसको मैंने ब्रश के हेल्प से इसको सेट कर लिया है आप, ताकि कोई क्रीज लाइन ना बने। अब मैंने पैलेट लिया है, मॉफिन का ये पैलेट है। इसमें से मैंने मॉफ पिंक सा कलर है, थोड़ा लाइट कलर है मॉफ पिंक में। तो उसको कलर को मैंने लेके अपनी आई क्रीज लाइन पे, सॉरी आईज़ की क्रीज लाइन जो होती है ना, तो उस पर मैंने इस कलर को ब्लेंड किया है। अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है, आपकी ब्लेंडिंग अच्छी होनी चाहिए। अब मैंने डार्क कलर लिया है, आ, कुछ मेरे ड्रेस के साथ मिलता जुलता ये कलर है, तो इसको मैंने अपनी आईलिड पे अप्लाई किया है ओनली। तो इस कलर को आपने तब तक अप्लाई करना है या ब्लेंड करना है जब तक ये प्रॉपर आपकी मेरी ड्रेस का जो कलर है जब तक वो नहीं आता, तब तक मैं इसको प्रॉपर डार्क कलर करूँगी। तो मैंने दोनों आइज़ पे ये कलर अप्लाई कर लिया है। देखो कि कितना डार्क कलर है। तो मैंने ब्राउन कलर लिया है, लाइट ब्राउन कलर है। फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैंने पहले कलर को डिपॉजिट करना है, फिर उसे ब्लेंड करना है। पहले डिपॉजिट फिर उसे ब्लेंड करना है ताकि थोड़ी सी स्मोकी सा ब्राउन स्मोकी सी लुक आ सके। अब जो मैंने ब्रश पहले लिया था, उसी ब्रश को मैंने अपनी क्रीज एरिया पे लाइन जो होती है ना आइज़ की आई लिड पे अच्छे से अप्लाई कर देना है, ब्लेंड कर देना है सब कुछ, ताकि कोई भी क्रीज लाइन ना बने या कुछ पैची सी लुक ना आए, सब कुछ मिक्सअप सा लगे। इसके बाद मैंने आईलाइनर तो नहीं अप्लाई किया है, मैंने सिर्फ ओनली मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। आपके पास कोई भी मस्कारा आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आई लैशेज़ मैंने अप्लाई कर ली हैं। तो आप देखोगे मैंने आ, कई बार तो मेरे से आई लैशेज़ लगती नहीं है, बट इस बार मेरे से एकदम लग गई एकदम। तो आई लैशेज़ मैंने अप्लाई कर ली है और आईब्रो भी मैंने फील कर ली है, पर मैंने वो फील नहीं करी, पर मैं करूँगी, ऑफ कैमरा ही करूँगी। तो मैंने यहाँ पे प्राइमर लगाया है पर्पल का twenty four carat gold primer है। ये काफ़ी अच्छा प्राइमर है, ये आपके स्किन को स्मूथ कर देगा और ब्लर कर देगा आपकी फाइन लाइन्स बिल्कुल। और इसके बाद मैं फिट मी फाउंडेशन ले रही हूँ, शेड नंबर है वन ट्वेंटी एट। तो आपने अपनी नेक पे भी प्रॉपर लगाना है। तो आप इसको ब्यूटी ब्लेंडर से आप किसी से भी जिससे आप कंफर्टेबल हैं उसी से आप अपने फाउंडेशन को ब्लेंड करें। मैं ज़्यादातर ब्यूटी ब्लेंडर ही यूज़ करती हूँ, तो मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसे ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंडिंग अच्छी होनी चाहिए ताकि जो आपका बे, बेस है, जो आपका बेस अच्छा होगा तो जो आप उसके ऊपर मेकअप या कुछ भी मेकअप कर रहे हो वो अच्छा खिल के आएगा। तो आपने ब्लेंडिंग अच्छी करनी है, आपने अपने फुल नेक को भी कवर करना है ताकि वो सेम कलर लगे, अलग अलग आपका नेक का कलर अलग या फेस का कलर अलग मत लगे, सेम प्रॉपर एक जैसा कलर होना चाहिए। उसके बाद मैंने काजल अप्लाई किया है, ये के ब्यूटी का काजल है, काफ़ी अच्छा काजल है, तो मैंने इसको अप्लाई कर लिया है। अब फ्लैट ब्रश के ब्रश से मैंने जो कलर आई लिस्ट आई लिड पे अप्लाई किए थे ना, मॉव पिंकिश या डार्क ब्राउन, जो वो सभी कलर को लेके मैं अपने काजल को स्मच कर लूँगी। इसके बाद मैंने कंटोर के लिए कुछ अलग पैलेट या ब्लश के लिए अलग पैलेट नहीं लिया, इसी में मुझे सारे कलर दिख रहे थे। तो अगर आपके पास कोई ऐसा पैलेट है जिससे आप ब्लश भी यूज़ कर सकते हैं, हाइलाइटर भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें से कई बार ऐसे कलर होते हैं जो हमारे हाइलाइटर के जैसे यूज़ होते हैं, कंटोर के जैसे यूज़ होते हैं, तो आपको अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है। आप एक पैलेट ऐसा लें जिसमें आपके आइज़ का भी मेकअप हो जाए और आपके फेस का भी मेकअप हो जाए। तो इसी में से मैंने ब्राउन्जर ब्राउन कलर लेके फेस को कंटोर कर लिया और जो मैंने सबसे पहले कलर लगाया था ना आइज़ पे, उसी से मैंने अपने आ, आ, अपना ब्लश लगा लिया है। तो पहले मुझे लगा ये डार्क है, बट बाद में मुझे बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि मैं डार्क कम डार्क लगाती हूँ ब्लश, बट मुझे इस बार ये अच्छा लग रहा था लुक। तो इसके बाद मैंने हाईलाइटर लिया है, ये मेकअप रेवोल्यूशन का शुक हाईलाइटर है। तो ये काफ़ी अच्छा हाईलाइटर है, ये मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो आपने अपने फेस को हाईलाइट कर लेना है, जो हाईलाइट एरिया पॉइंटेड एरिया होते हैं उनको हाईलाइट कर लेना है अच्छे से। तो आप अगर आपके पास पैलेट है उसमें हाइलाइटर कलर भी है, कुछ गोल्डन या पिंक गोल्डन कलर है, तो आप उससे अपने फेस को हाईलाइट भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं अपनी आइज़ के इनर कॉर्नर पे पेंसिल ब्रश होता है ना, बिल्कुल जिससे हम आईलाइनर लगाते हैं, उस ब्रश से मैंने इनर कॉर्नर पे अपना हाइलाइटर अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं लिपस्टिक लगा रही हूँ, ये मैट लुक लिपस्टिक है, तो ये थोड़ी ब्राउनिश मॉव ब्राउनिश लिपस्टिक है। ये काफ़ी अच्छी लगी और मुझे बिल्कुल, मुझे ऐसा लगा ये मेरी ड्रेस के साथ बिल्कुल मैच हो रही है और ये मेरी लुक के साथ ये लिपस्टिक बिल्कुल परफेक्ट लग रही थी। तो ये है मेरी फाइनल लुक।
तो गाइस ये है मेरी फाइनल लुक। आई होप आपको ये मेरी लुक अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मुझे लाइक और कमेंट करके बताएं। तो मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा, अगर नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
बाबा जी के।